So hello everyone, this is Ankit, welcome back to our channel. Agniveer के लिए 100 इंपॉर्टेंट Full Form करवा रहा हूँ। एक क्वेश्चन आपका Agniveer एयरफोर्स में और दो क्वेश्चन आपका Agniveer SSR और दो क्वेश्चन आपका Agniveer MR में आता है। तो अगर आप एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हो तो एक नंबर आपका यहाँ पे क्लियर है। अगर आप Navy MR या फिर SSR की तो दो नंबर आपके यहाँ पे क्लियर है। Very important hundred full form है। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। डिस्क्रिप्शन पे चेक करो, हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक है। सभी से यार रिक्वेस्ट है, प्लीज़ ज्वाइन कर लो टेलीग्राम चैनल। पहला क्वेश्चन है, नाबार्ड का पूर्ण रूप बताना है। जितने भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे सारे प्रीवियस ईयर हैं या फिर जो एक्सपेक्टेड एग्जाम में आने के चांसेस है वही होंगे। तो National Bank for Agriculture and Rural Development ये होता है आपका नाबार्ड का Full Form. पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, फिर राइट में आएंगे ऊपर स्क्रॉल करके पांचवा पढ़ने, तो डायरेक्ट जो स्क्रीन में दिख रहे हैं हम वही पढ़ते हैं, ठीक है। सीरियल से चलते हैं ऐसे ही जो स्क्रीन में दिख रहा है। डीवीडी का पूर्ण रूप डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है, याद रखिएगा, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पैन से क्या अभिप्राय है, पैन का Full Form पूछा गया तो परमानेंट अकाउंट नंबर ये होता है पैन का Full Form. अगला क्वेश्चन है एसएमएस का अर्थ बताना है आपको, तो एसएमएस का जो Full Form है वो पूछा गया शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस, ये होता है सी नंबर आपका एसएमएस का Full Form. नेक्स्ट क्वेश्चन है रेडियो संचार में जो एफएम होता है तो उस एफएम से क्या आशय है, तो उसका full form B number frequency modulation, ये होता है एफएम का Full Form. अगला क्वेश्चन है आरबीआई का विस्तारित रूप, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये होता है आरबीआई का Full Form. नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, और ये एग्जाम में पूछा जा चुका है काफ़ी बार। जीएसएलवी Navy में भी पूछा गया है, जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ये होता है जीएसएलवी का full form, A number correct answer. Next question है fourth number DOS, DOS का पूर्ण रूप आपको बताना है, तो डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ये होता है आपका डॉस का पूर्ण रूप, सी नंबर। नाइन्थ क्वेश्चन है सीएनजी का पूर्ण रूप पूछा गया, तो सीएनजी का Full Form होता है compressed natural gas, A number. आगे टेंथ नंबर क्वेश्चन है इंटरनेट के क्षेत्र में डब्ल्यू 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 इसका Full Form पूछा गया, तो वर्ल्ड वाइड वेब, ये होता है डब्ल्यू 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 का Full Form. देखिए नीचे एक क्वेश्चन है तेरहवां नंबर, उसके दो ऑप्शन ऊपर लिखे हुए हैं, D number telecom regulatory authority of India, ये Full Form होता है आपका T R A I, TRAI का full form D number. Fourteenth number question है पाकिस्तान के संदर्भ में आईएसआई का आईएसआई क्या है, तो आईएसआई का Full Form होता है inter services intelligence, B number.
ग्यारहवां क्वेश्चन है, ई बैंकिंग में जो ई अक्षर है इसका मतलब होता है गाइज इलेक्ट्रॉनिक, याद रखिएगा पूछा जा चुका है। आसियान एग्जाम में पूछा जाता है बार बार, तो आसियान का फुल फॉर्म होता है association of South East Asian nation, C number. IRDA भी एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो आईआरडीए का पूर्ण रूप होता है insurance regulatory and development authority, A number correct answer. Sixteenth number question है, बैंकिंग वातावरण में प्रयोग होने वाले टर्म एनपीए का फुल फॉर्म, एनपीए का मतलब होता है non performing assets, C number correct answer. Next है आपका ट्राई, तो ऊपर हमने बता दिया था ट्राई का telecom regulatory authority of India. Seventeenth number question है रैम, रैम का पूर्ण रूप रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये होता है रैम, रैम का फुल फॉर्म। आगे देखिए सी ए डी का पूछा गया कैड का, तो कैड का फुल फॉर्म कंप्यूटर, ये गलत लिखा हुआ है, कैड का जो फुल फॉर्म होता है वो कंप्यूटर एडेड डिजाइन होता है, तो जो डी नंबर है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए नंबर इसका रॉन्ग है। ट्वेंटी टू है C F L, C F L का पूर्ण रूप होता है compact fluorescent lamp, A number इसका करेक्ट आंसर। सेबी एग्जाम में बार बार पूछा जाता है और सेबी से रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन तो आ ही जाता है, तो सेबी का यहाँ पे फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, securities and exchange board of India, ये होता है सेबी का पूर्ण रूप, सी नंबर। एटीएम का फुल फॉर्म अगर पूछा जाए तो ऑटोमेटेड टेलर मशीन, बहुत बार एटीएम आया एग्जाम में, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, सिम का पूरा रूप सब्सक्राइबर्स आइडेंटिटी मॉड्यूल, ये होता है सिम का फुल फॉर्म। आरडीएक्स का फुल फॉर्म अगर पूछा जाए तो रिसर्च डेवलपमेंट एक्सप्लोजिव, ये होता है आरडीएक्स का फुल फॉर्म। लेज़र का एग्जाम में बार बार आता रहता है, light amplification by stimulated emission of radiation, ये होता है आपका लेजर का पूर्ण रूप। अगला है कंप्यूटर में आईसी का क्या अर्थ होता है, तो आईसी का अर्थ होता है इंटीग्रेटेड सर्किट, ये होता है आईसी का फुल फॉर्म। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है एड्स, एड्स का फुल फॉर्म पूछा गया है, ऑप्शन नीचे है एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम, ये होता है आपका एड्स का full form, C number. Next है आपका thirty one A L U, arithmetic logic unit, ये होता है ए एल यू का पूर्ण रूप। मॉडेम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत आसान है। मॉडेम का फुल फॉर्म होता है मॉडुलेटर, एम ओ का मतलब मॉडुलेटर और डी ई एम का मतलब डीमॉडुलेटर, सी नंबर। रैम ऊपर आ चुका था, हमने पढ़ लिया है, रैंडम एक्सेस मेमोरी।
अगला क्वेश्चन है thirty eight, twenty eight number है, एलसीडी का अर्थ बताइए। तो एलसीडी का फुल फॉर्म होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। केबी का फुल फॉर्म होता है किलोबाइट। केबी, एमबी, जीबी ये सब पत, पता होगा और ये पूछा नहीं जाएगा, बट फिर भी याद रखो। डीटीपी, डीटीपी का पूर्ण रूप होता है डेस्कटॉप पब्लिशिंग, याद रखिएगा, बी नंबर। अगला क्वेश्चन है थर्टी फोर है, बैंकों के लिए, बैंकों से लिए गए ऋण को चुकाने के लिए ईएमआई शब्द हम सुनते हैं या फिर ईएमआई पे हम चीज़ें मंगाते हैं, तो जो ईएमआई होता है उसका फुल फॉर्म आज जान लो, इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट, ये होता है आपका ईएमआई का फुल फॉर्म। रोम का फुल फॉर्म होता है read only memory. Thirty fifth number देखिए लिखा हुआ P I L, P I L का फुल फॉर्म आपको बताना है। तो पी I L का फुल फॉर्म होता है public interest litigation, A number. अगला आपका SIDBI, S I D B I का पूर्ण रूप पूछा गया आपसे। तो सिडबी का जो पूर्ण रूप होता है वो होता है small industries development bank of India, C number. EVM का अगर पूर्ण रूप पूछा जाए तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, ये होता है आपका ईवीएम का फुल फॉर्म। नासा एग्जाम में बार बार आता रहता है, नासा का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है national aeronautics and space administration, A number. GSM का पूर्ण रूप पूछ लिया जाए तो global system for mobile communications, B number. अगला क्वेश्चन है forty two, WAN, W A N, इस वैन का मतलब होता है wide area network, B number. RTGS का फुल फॉर्म होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, ये एक पेमेंट मेथड है आरटीजीएस। वैन जैसे ऊपर आया था वाइड एरिया नेटवर्क, वैसे ही लैन है तो इसका होता है लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है। जीएसटी का अगर पूर्ण रूप पूछा जाए तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ये होता है जीएसटी का पूर्ण रूप। आगे देखिए फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, नीति आयोग में जो नीति है इसका पूर्ण रूप पूछा गया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, national institution for transforming India, ये है आपका नीति आयोग में नीति का फुल फॉर्म। आगे कोई क्वेश्चन होगा जिसमें I think four G, two G, five G में जो जी होता है वो क्या होता है, शायद ऐसा कुछ क्वेश्चन है, तो उसका मतलब होता है generation, two G, three G, four G, fourth generation, fifth, अब फाइव जी आएगा फिफ्थ जनरेशन, तो जी का मतलब जनरेशन, सी नंबर, ठीक है।
आगे देखिए 48 नंबर क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का पूर्ण रूप, तो National Council of Educational Research and Training, ये होता है एनसीईआरटी का पूर्ण रूप। आईआरसीटीसी का पूर्ण रूप पूछा गया तो आईआरसीटीसी काफ़ी बार एग्जाम में आ जाता है, Indian Railway Catering and Tourism Corporation, IRCTC का पूर्ण रूप है। एचटीटीपी का पूर्ण रूप हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। एक तो आपको सारे जो भी फुल फॉर्म दिख रहे होंगे सारे इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं सब बोल रहा हूँ कि ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है। देखो इसरो है, इसरो भी पूछा जाता है, Indian Space Research Organisation, B number. GIS में जो जी है तो इसका मतलब होता है जियोग्राफिक, बी नंबर। अगला है देखो मैंने आपको बताया था ऊपर जी का मतलब क्या है, तो फोर जी दिया हुआ है यहाँ पे, तो फोर जी में जो जी का मतलब वो जनरेशन है। Two G, three G, four G, five G कुछ भी पूछा जाए उसमें जो जी का मतलब होगा वो जनरेशन होता है। एडीबी का पूर्ण रूप एशियन डेवलपमेंट बैंक, ये एक बैंक है एडीबी, याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला देखिएगा A I C C, fifty two number question है, ए आई सी सी का पूर्ण रूप All India Congress Committee, A number. So A M P M आपने सुना होगा, ए एम रात 12 बजे से लेके 12 बजे के बाद और दोपहर बारह बजे बारह बजे से पहले ग्यारह उनसठ तक आपका ए एम रहता है। इसके बाद 12 बजे दोपहर फिर पी एम होता है और रात ग्यारह उनसठ तक आपका पी एम रहता है। तो यहाँ पे ए एम का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो उस ए एम का मतलब होता है एंटी मेरिडियन, जिसे बिफोर नून भी कह सकते हैं। अगला है एशियान। आसियान का ऊपर हमने पढ़ लिया है, आसियान का फुल फॉर्म क्या होता है, Association of South East Asian Nation, B number. A I अगर पूछा जाए तो All India Radio, B number question. और यहाँ पे मैंने इंपॉर्टेंट लिख रखा है, मतलब ये एग्जाम में पूछा गया है, Navy के एग्जाम में हो सकता है ये पूछा गया होगा ए I R, तो ये आप याद कर लेना। अगला क्वेश्चन है 58 नंबर है ए एस I. A S I का पूर्ण रूप होता है Archaeological Survey of India, B number. AITUC का फुल फॉर्म बार बार एग्जाम में आता है, All India Trade Union Congress, ये होता है आपका एटक का फुल फॉर्म, सी नंबर। अगला क्वेश्चन है बीसीजी का पूर्ण रूप आपको बताना है, तो बीसीजी का पूर्ण रूप होता है बैसिलस कैलमेट गेरिन, ये होता है आपका बीसीजी का फुल फॉर्म, जो कि आप एंटी टीबी वैक्सीन है, बैसिलस कैलमेट गेरिन। एएलएच का पूर्ण रूप पूछा जा सकता है तो एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर, ये होता है एलएच। अगला क्वेश्चन है बीईएल, बीईएल का पूर्ण रूप होता है Bharat Electronics Limited, A number. बाकी एएम ऊपर हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका C B D T। C B D T का फुल फॉर्म होता है central board of direct taxes. ये भी इंपॉर्टेंट लिख रखा है, मतलब एग्जाम में ये आया है, याद रखिएगा। 61 नंबर क्वेश्चन है B I S। B I S का पूर्ण रूप होता है bank for international settlements. C B I का पूर्ण रूप होता है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है, सी नंबर, क्योंकि यहाँ पे मैंने इंपॉर्टेंट लिख रखा है, जो एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं सिर्फ उसी में लिख रखा है। जैसे बी आई एस है, ये भी एग्जाम में पूछा गया है और इसका भी फुल फॉर्म होता है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स, या फिर दूसरा फुल फॉर्म होता है आपका इसका ब्रिटिश इंफॉर्मेशन सर्विस। तो ये इंपॉर्टेंट है। अब ऑप्शन में आपको ये दो नहीं मिलेंगे, एक ही मिलेगा। अगर ब्रिटिश इंफॉर्मेशन सर्विस पूछा होगा तो इसी से रिलेटेड ऑप्शन होंगे, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स पूछेगा तो इससे रिलेटेड ऑप्शन होंगे। ठीक है। सीबीआई का एक फुल फॉर्म आपने देखा, central bureau of investigation. CBI का एक पूर्ण रूप क्राइम ब्रांच ऑफ इंडिया भी होता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसीलिए ये क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिएगा। आरबीएल का पूर्ण रूप पूछा गया यहाँ पे, सॉरी बीआरएल का। तो बीआरएल का जो पूर्ण रूप होता है वो होता है Bharat refineries limited, B C number. CCI का अगर full form consumer confidence confidence index, A number. BSF का ऑलमोस्ट सभी को पता होगा, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ये होता है बीएसएफ का पूर्ण रूप। अगला है 69 नंबर क्वेश्चन देखिए, डीजीसीए। डीजीसीए का पूर्ण रूप पूछा गया है और डीजीसीए का पूर्ण रूप होता है director general of civil aviation, C number. DTH का फुल फॉर्म पूछ सकता है तो डायरेक्ट टू होम। बड़ा आसान सा है डीटीएच, रोज़मर्रा ज़िंदगी में आप इसको यूज़ करते हो, इसीलिए क्वेश्चन पूछा जाता है। डायरेक्ट टू होम इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा जा चुका है। डीआईजी का पूर्ण रूप डिफेंस इंटेलिजेंस ग्रुप, डीआईजी का बी नंबर। डीआईजी के दो फुल फॉर्म है, दूसरा है आपका डीआईजी का deputy inspector general, A number. तो जो भी आपसे पूछा जाएगा उससे रिलेटेड वहाँ पे ऑप्शन होंगे। अगर ये पूछा गया तो इससे रिलेटेड ऑप्शन होंगे, ये पूछा जाएगा तो इससे रिलेटेड ऑप्शन होंगे, दोनों नहीं मिलेंगे आपको। ईसीजी का पूर्ण रूप होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम ग्राफ, और ये एग्जाम में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 72 नंबर है, डीएमके द्रविड़ा मुनेट्रा कजगम, ये होता है आपका डीएमके का फुल फॉर्म।
अगला है आपका ईईजी। ईईजी का फुल फॉर्म होता है electro encephalogram graph, D number. Next देखिए एफएओ का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है तो food and agriculture organisation, B number. DRDO का एग्जाम में बार बार आता रहता है, defence research and development organisation, और ये देखिए इंपॉर्टेंट लिखा है, इसका मतलब ये एग्जाम में आया है काफ़ी बार। F C I, F C I का पूर्ण रूप बताना है तो एफ सी आई का पूर्ण रूप होता है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। दूसरा फुल फॉर्म होता है फर्टिलाइजर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। तो दोनों में जो भी आपसे पूछा जाएगा उससे रिलेटेड ही ऑप्शन होंगे, तो दोनों आपको यहाँ पे याद रखने हैं। ओके, 82 नंबर देखिए जी ए I L, GAIL, G A I L का फुल फॉर्म पूछा गया है जो कि ऊपर लिखा हुआ है, G A I L, gas authority of India limited. अगला देखिए फेमा है, फेमा का पूर्ण रूप पूछा गया है तो फेमा का जो पूर्ण रूप होता है वो होता है foreign exchange management act, A number. G N P का पूर्ण रूप पूछा जाए gross national product, D number. अगला है फेरा, फेरा का फुल फॉर्म होता है foreign exchange regulation act, C number. GPS का global positioning system, C number. अगला आपसे अगर पूछा जाए एच ए एल का फुल फॉर्म तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, ये होता है एच ए एल का फुल फॉर्म। नेक्स्ट है F I C C I, federation of Indian chamber of commerce and industry, D number. अगला क्वेश्चन 86 नंबर, HDFC का पूर्ण रूप, तो एच डी एफ सी का पूर्ण रूप होता है housing development finance corporation, D number. I C M R का पूर्ण रूप होता है Indian council of medical research, B number. H I V का पूर्ण रूप, एच I V का पूर्ण रूप होता है human immuno deficiency virus, B number. अगला है आपका I D B I, industrial development bank of India, ये आई डी बी आई का पूर्ण रूप। अगर पूछा जाए आई ए ए आई तो international airport authority of India, ये होता है आपका आई ए आई। आई I S अगर पूछ लिया जाए तो Indian institute of science, D number. I C C international cricket council, D number. 94 है आई I T, I I T का फुल फॉर्म होता है Indian institute of technology, A number. I C J का पूर्ण रूप पूछा जाए तो international court of justice, B number.
आईएलओ का पूर्ण रूप international labour organisation, B number. Inter government panel on climate change, ये होता है आपका आईपीसीसी। आईपीसीसी का full form inter government panel on climate change, ठीक है। आगे देखिए आईएमएफ, तो आईएमएफ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड होता है आईएमएफ का पूर्ण रूप, ए नंबर। आईआरडीए एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो insurance regulatory development authority, D number, ऊपर भी हम इसको पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आईएनएस। आईएनएस का पूर्ण रूप होता है इंडियन नेवल शिप। दूसरा जो फुल फॉर्म होता है वो होता है इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी। तो जो भी पूछा जाएगा उससे रिलेटेड आपको यहाँ पे ऑप्शन भी दिए जाएंगे। 98 नंबर क्वेश्चन है आपका इनसैट का पूर्ण रूप। इनसैट का जो पूर्ण रूप होता है वो होता है Indian national satellite, INSAT Indian national satellite, C. बाकी 99 और 100 हमने कर लिए। तो ये थे आज के इस वीडियो के 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, चैनल पे नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, डिस्क्रिप्शन पे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, जरूर ज्वाइन कर लेना। बाकी और कोई दिक्कत है तो कमेंट करके बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।